हेलो एवरीवन, मैं Mithun सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ये क्लास नंबर 33 है CURRENT AFFAIRS की। इससे पहले 32 क्लासेस आ चुकी है। आप चैनल के प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हो या लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा ताकि आप जो है सारे प्लेलिस्ट को जाकर चेकआउट कर सकते हो। एग्जाम बहुत नज़दीक है, तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। उससे पहले रिचुअल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे कुछ नाम आपके सामने पॉप अप हो रहे होंगे। इन लोगों ने सही आंसर करा है इसलिए इनके नाम यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अगर आप अपना नाम देखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन ऑफ द डे का सही आंसर आपको करना है, जो कि आगे वीडियो में पूछा जाएगा, तो इसलिए पूरी वीडियो देखना जरूरी है। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Doctor Abdul Qadir Khan who has passed away recently was an atomic scientist. तो देखिए अब्दुल कादिर किस कंट्री से रिलेटेड थे ये आपको बताना है। और इन्होंने ना जा कर के पढ़ाई करी बाहर में और वहाँ से इन्होंने जो है फार्मूला चुराया और पाकिस्तान में आकर, एक्चुअली क्या है ना कि जब आप एटॉमिक में काम करते हो ना तो वहाँ पे कुछ चीज़ें जो है ना एनर्जी के लिए भी की जाती है। तो ये एनर्जी की पढ़ाई कर रहे थे केमिस्ट्री से और वहाँ पर उन्होंने जाकर फार्मूला चुराया और पाकिस्तान के लिए न्यूक्लियर बम तैयार कर दिया। किन्होंने? डॉक्टर अब्दुल कादिर खान ने। अब आप अब बोलोगे कि इन्हें इतनी रिस्पेक्ट क्यों दे रहे हो, क्योंकि इनकी डेथ हो चुकी है और डेथ होने के बाद हमारे इंडियन कल्चर में कहा जाता है कि मरे हुए लोगों को जो है थोड़ा सा रिस्पेक्ट दिया जाता है। तो ये पाकिस्तान से थे और ये इसका राइट आंसर है। और इन्होंने ही पाकिस्तान को एक एज दिया कि वो हमें धमका सके। जी हाँ, वो हमें धमकाते रहते हैं बीच बीच में कि बम छोड़ दूंगा, परमाणु बम है हमारे पास। तो ये पूरा इनको जो है पाकिस्तान में बहुत इज्जत दी जाती है। और इन्होंने ना आपको एक और फन फैक्ट मैं बता दूं, नॉर्थ कोरिया को, जी हाँ नॉर्थ कोरिया को भी जो है कुछ चीज़ें बेची, आइडिया बेचा अपने पैसे से और खूब माल कमाया इन्होंने। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। और यहाँ से आप इनकी फ़ोटो भी देख सकते हो, डॉक्टर अब्दुल कादिर खान। और ये कोविड इनको हो गया था और कोविड के कारण इनकी डेथ हो गई। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। देखिए डी आर डी ओ बहुत वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप लोग सारे लोग डी आर डी ओ का फुल फॉर्म जरूर लिखें, एग्जाम में हो सकता है कि ये आ जाए। डी आर डी ओ जो है हाल में ही किस साइंटिस्ट को जो है प्रेस्टीजियस अवार्ड मिला हुआ है, आर्यभट्ट अवार्ड। देखिए यहाँ से आपको दिखेगा आर्यभट्ट अवार्ड जो है किस एस्ट्रोनॉट सोसाइटी ऑफ इंडिया को दिया गया है। तो देखिए ये हमारे सतीश ये रहे, जी हाँ, C is the right answer. Doctor G Satish Reddy को इनको जो है अवार्ड दिया गया है, आर्यभट्ट अवार्ड इन्हें मिला है। यहाँ से आप इनकी फ़ोटो भी देख सकते हो और इसरो में ये सिंस काम करते हैं, एरोनॉटिक में ये काम करते हैं, इसलिए इनके हाथ में रॉकेट भी आपको दिखेगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। आपको बस ये बताना है F I A F I H women's player of the year या और मैन ऑफ द प्लेयर किसे मिला है 2020 और 2021 के लिए।
गुरजीत कौर और याद रखिए हरमनप्रीत सिंह। जी हाँ, इन दोनों लोगों को जो है मेन और वुमेन के लिए बेस्ट कैटेगरी के लिए जो है हॉकी खेलने के लिए इनको जो है best player of the year चुना गया है। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो और ये रही गुरजीत कौर और यहाँ पे आपको दिखेंगे ये हरमनप्रीत सिंह। तो इन लोगों ने अपने अपने रिस्पेक्टिव कैटेगरी में जो है अवार्ड को जीता है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन है Reliance new energy solar limited. देखिए ये क्वेश्चन आपके काम की है नहीं और इसलिए इसे पढ़ना जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी सिंस चाइना इन्वॉल्व है यहाँ पे तो नेबरिंग कंट्री के होने के नाते आपको ये पढ़ लेना चाहिए, पता होना चाहिए। आर ए सी खरीदा है, किससे खरीदा है? मिलियन डॉलर खरीदा है नेशनल ब्लू स्टार से, और ये चाइना की कंपनी है। तो कितना जो है डॉलर में इसको ये जो है अपना खरीदा है हमारे मुकेश अंबानी ने, तो seven seven one million dollar में। यहाँ से सी इसका राइट आंसर होगा। यहाँ से आप देख पाओगे ये इमेज। जी हाँ, सोलार सिस्टम के लिए सेवन सेवन वन मिलियन जो डॉलर है इन्वेस्टमेंट की गई है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्वाड नेशन। जी हाँ, अब क्वाड नेशन मैंने पहले भी शायद वीडियो में बताया होगा किसी वीडियो में, क्वाड का मतलब होता है फोर, और क्वाड कंट्री में देखिए कौन-कौन कंट्री आती है, यूएसए आता है, इंडिया आता है, जापान आता है और ऑस्ट्रेलिया आता है। ये चारों मिलकर क्वाड बनाया है इन लोगों ने, और ये चाइना को काउंटर करना चाहते हैं क्योंकि चाइना जो है बिल्कुल डोमिनेटिंग नेचर का हो चुका है, हर कंट्री के साथ पंगा लेता है। तो ये चारों कंट्री मिलकर क्या करेंगे, उसके प्रभाव को कम करने के लिए जो है यहाँ पे साउथ चाइना सी में उसे काउंटर करना चाहते हैं। तो साउथ चाइना सी के लिए इन चारों ने मिलकर क्या किया है, एक जो है अभ्यास किया है, आई I mean mean, जो एक्सरसाइज बोलते हैं ना उसे, वो किया है। वो कहाँ किया है, ये किया है इन्होंने बे ऑफ बंगाल में। डी इसका राइट आंसर होगा। आप यहाँ से फोटो भी देख सकते हो, वेट ए मिनट। जी हाँ, यहाँ से आप देख लो बे ऑफ बंगाल में जो 12 अक्टूबर से लेकर 15 अक्टूबर तक है, इन्होंने जो है साथ में मिलकर के एक दूसरे को टेक्नोलॉजी शेयर करी, कैसे लड़ना है, कुछ स्ट्रेटेजी जो होती है वो यहाँ पे इन्होंने मालाबार एक्सरसाइज की है। तो ये अच्छी बात है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए, और आपको बस ये बताना है कि किस प्लेयर ने F one Turkish grand Prix 2021 जीता है। तो देखिए ये जो राइट आंसर होगा आपका, ये बोटास कहाँ है, जी हाँ ये रहा सी। इन्होंने बोटास जी, इन्होंने जो है इस अवार्ड को जीता है। C is the right answer. और यहाँ से आप इनकी इमेज भी देख सकते हो, ये रहे। तो चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, और यहाँ पे मुझे दिख गया सर्जियो। जी हाँ, ये जो है ना, ये नाम शायद आप लोगों ने सुना होगा, जिन्होंने मनी हाइस्ट देखा होगा, तो मुझे एकाएक दिख गया। मनी हाइस्ट फैन थोड़ा कमेंट बॉक्स में आकर जो है प्रोफेसर लिख जाएंगे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। उससे पहले आपको मैं बता दूं, एग्जाम के लिए बहुत ही कम समय है, और अगर आपने पहले से अपनी तैयारी करने के लिए नोट्स वगैरह बना ली है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने नहीं बनाई है और आपके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है, आपको कोई आइडिया नहीं है, तो आप 499 में मेरे नोट्स को परचेज कर सकते हो। मैंने सिंस आर्मी स्कूल 2 बार क्वालिफाई किया है, तो आपके लिए मैंने बिल्कुल उतनी ही क्वांटिटी की नोट्स तैयार की है जो कि आप आखिरी के टाइम में पढ़ सको और एग्जाम में अच्छा कर पाओ। हंड्रेड रुपीज़ में आप प्रीवियस ईयर पेपर परचेज कर सकते हो, या से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, और वहाँ से आप मुझसे नोट्स के बारे में इंक्वायरी कर सकते हो। वन मोर थिंग, अगर आपका कोई जेन्युइन कंसर्न है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
विनाता एरोमेटिक कंपनी जो है वो एक फ्लाइंग कार बना रही है, तो किस सिटी में ये बना रही है इंडिया में? तो देखिए पहला जो फ्लाइंग कार होगा इंडिया के लिए वो बन रहा है चेन्नई में। जी हाँ, चेन्नई में जो है इस फ्लाइंग कार को बनाया जा रहा है। आप यहाँ से इनकी फोटो भी देख सकते हो। देखो ये made in India flying car है, ये देख लो आप, इमेज भी इसकी आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए आपको बस ये बताना है कि देखिए जो सदर्न सेंट्रल रेलवे है उसके लिए टू ट्रेन्स को जो है, न्यू ट्रेन्स को जो है इंक्लूड किया गया है। इन दोनों ट्रेन जो है बहुत ही जो है लंबी दूरी तय करेगी। तो इनका नाम क्या है? तो देखिए इनका नाम है, पहले का नाम है त्रिशूल, दूसरे का नाम है गरुड़। आंसर आपका ए होगा, त्रिशूल और गरुड़ जो है दो ट्रेनें हैं जो कि चलाई जाएगी। तो यहाँ से आप आंसर देख लो पहले, Indian railway launches two long haul, देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा त्रिशूल एंड गरुड़, और ये किसके लिए है? साउथ सेंट्रल रेलवे के लिए है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आपको बस ये बताना है कि हाल में ही किसने प्रेस्टीजियस इन्वायरमेंट अवार्ड जीता है सीपीएसई के अंतर्गत आने वाले। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है ना वो होगा ministry of steel, D is the right answer. आप यहाँ से देखोगे यहाँ पे आपको दिखेगा नेशनल मिनरल डिपार्टमेंट, तो इस्पात ही होगा वो। तो ये आंसर आप यहाँ से देख सकते हो, इनकी इमेज भी देख सकते हो यहाँ पे आप, और यहाँ पे एक मिनिस्टर भी खड़े हैं, शायद आप उन्हें पहचानते हो तो कमेंट करके बताना आप। आगे बढ़ेंगे अगले, और इनका देखिए एक लोगो है, ये भी याद रख लेना आप, एक काम देश के नाम। जी हाँ, एक काम देश के नाम, ये जो लोगो है शायद पूछा जा सकता है एग्जाम में। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए आपको बस ये बताना है 2021 में international day of girl child के लिए जो थीम है, थीम होता है ना कोई नारा देना, वो क्या है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा digital generation, digital sorry digital generation or digital our generation, B इसका करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ से आप इनकी इमेज भी देख सकते हो, B is the right answer. और ये 11 अक्टूबर को जो है ऑब्जर्व किया जाता है international girls day. Pen paper पे नोट कर लीजिए इसे आप। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए, और अगला क्वेश्चन तो है नहीं, क्विक पॉइंट्स हैं जो कि आपको करना है। Recently which Gulf country has announced a plan to plan for net zero green house gas emission by twenty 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 fifty. तो देखिए यूएई ने जो है ये अनाउंसमेंट करी है कि वो जीरो गैस एमिशन कर देंगे, ग्रीन हाउस गैस, मतलब कि वहाँ पे कोयला वगैरह नहीं जलेगा। तो ये यूएई ने कहा है, 1950 तक ये जाएगा मसला। यूनेस्को जो है हाल में ही 2021 के लिए state of the education report किस कंट्री के लिए लेकर आया था? इंडिया के लिए लेकर आया था। Recently who has been selected for the Satyajit Ray award? तो देखिए B Gopal is the right answer इसका हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ेंगे और आज के लिए जो क्वेश्चन जो है आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, पहला क्वेश्चन ऑफ द डे के लिए पहला क्वेश्चन है ये पहला, आप यहाँ पे वेट अ मिनट, एक नंबर पे जो है आपको ये बताना है कि अमेरिका यूएसए की जो कैपिटल है वो क्या है। पहला क्वेश्चन ये रहा। दूसरा क्वेश्चन ये रहा, अभी जो है अमेरिका में जो बाइडन प्रेसिडेंट हैं, ये क्वेश्चन नहीं पूछूंगा, वो किस पार्टी से जो है बिलोंग करते हैं, कमेंट करके आपको बताना है। और तीसरा क्वेश्चन इसी से है, उनके पार्टी का सिंबल में जो है क्या है, वो उस जो जैसे इंडिया में होता है ना, कमल है, हाथ है, साइकिल है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आपको कमेंट करके बताना है कि जो जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं जो बाइडन, उस पार्टी का सिंबल क्या है। तो ये तीन क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, आंसर करके आप लोग बताइएगा। Thank you so much for watching this video, have a good day.